Pakistan की तमाम यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस के एडमिशन की मालूमात, medical colleges के दाखिलों और एम डी कैट की मुकम्मल रहनुमाई, मेडिकल इंजीनियरिंग, लॉ और फाइन आर्ट्स के entry test, allied health sciences, computer science, media studies, social sciences और बिजनेस स्टडीज़ के प्रोग्राम्स, यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन शेड्यूल और मेरिट लिस्टों की तफसील, नेशनल और इंटरनेशनल स्कॉलरशिप्स, बोर्ड इम्तिहानात, दाखिलों, रिजल्ट और इंप्रूवमेंट की मुकम्मल इंफॉर्मेशन, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के ज्वाइनिंग प्रोग्राम्स, कैरियर काउंसलिंग और तमाम ज़रूरी अनाउंसमेंट्स, नोटिफिकेशन और तालीमी न्यूज़ हासिल करने के लिए अभी हमारा प्रोफेशनल व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें सिर्फ तीन सौ रुपये में पूरे साल के लिए। ज्वाइन करने का तरीका स्क्रीन पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, कुछ रोज़ कबल University of Health Sciences UHS Lahore की तरफ से Punjab के तमाम public sector medical and dental colleges में admissions के हवाले से एक official notification जारी किया गया। इसके साथ UHS के official website के ऊपर उस notification की पीडीएफ फॉर्मेट में कॉपी और इसके अलावा prospectus भी अपलोड किया गया और जो UHS के सोशल मीडिया फोरम्स हैं जैसे कि फेसबुक और ट्विटर वगैरह, वहाँ पर भी इसकी अपडेट शेयर की गई। इसके मुतालिक आपके साथ मुकम्मल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर की गई थी, लेकिन इससे अगले ही रोज़ University of Health Sciences की तरफ से ये तमाम अपडेट्स रिमूव कर दी गई। वेबसाइट्स के ऊपर से prospectus भी रिमूव कर दिया गया और जो admission notification है वो भी रिमूव कर दिया गया। ना सिर्फ वेबसाइट बल्कि फेसबुक और ट्विटर अकाउंट्स के ऊपर भी तमाम तर अपडेट्स को ख़त्म कर दिया गया। UHS के अनाउंस करदा notification के मुताबिक 2 नवंबर से online registration स्टार्ट होनी थी और अप्लाई करने की आखिरी तारीख 16 नवंबर थी और लग यही रहा था कि शायद ये notification तो रिमूव हो गए हैं, लेकिन 2 नवंबर से online registration स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि अब अगर उन्होंने सारी चीज़ें रिमूव की हैं, अपनी अपडेट्स ख़त्म की हैं, तो notification दोबारा से रिलीज़ किया जाएगा, उसका शेड्यूल जो है वो दोबारा से रिवाइज़ होगा और अब जो online registration स्टार्ट होने की और ख़त्म होने की जो तारीख़ें हैं उससे मुतालिक बाद में UHS की तरफ से गाइड किया जाएगा। इसलिए तमाम स्टूडेंट जो 2 नवंबर से इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि वो बैंक ऑफ Punjab के official website से ऑनलाइन अप्लाई करें, तो मेरा ख्याल है कि अभी तक किसी किस्म की कोई अपडेट नहीं आई है और जब तक UHS की तरफ से कोई नया notification सामने नहीं आ जाता, कोई नया शेड्यूल नहीं बता देते कि रजिस्ट्रेशन कब शुरू होगी और ख़त्म कब होगी, तब तक आप लोगों को इंतज़ार करना होगा और तब तक ऑनलाइन अप्लाई करने की जो जो फैसिलिटी है, जो ऑनलाइन लिंक है वो एक्टिव नहीं होगा। लेकिन UHS के नोटिफिकेशंस और prospectus रिमूव करने की मुमकिन वजह ये भी हो सकती है कि UHS की तरफ से जब ये notification सामने आया था तो उससे अगले ही दिन PMC का notification आ गया था, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि ऐसे तमाम स्टूडेंट्स को प्रोविज़न दी जाए, ऐसे तमाम स्टूडेंट्स को अलाउ किया जाए कि जिन्हों जिनका रिज़ल्ट अवेलेबल नहीं है, जो स्पेशल एग्जाम्स में अपीयर होंगे और इसके अलावा A-Levels के स्टूडेंट जो ए टू के हैं उनका भी चूँकि रिज़ल्ट February में आना है, मीन वाइल स्पेशल एग्जाम्स के स्टूडेंट्स का रिज़ल्ट भी January February में expected है, तो ऐसे स्टूडेंट्स को 10 February तक का टाइम दिया जाएगा कि ये अपना न्यू रिज़ल्ट जो है वो सबमिट करवा कर अपना दाखिला ले सकते हैं। तो इस किस्म का जो काम है, इस किस्म की प्रोविज़न UHS की तरफ से सेट नहीं की गई थी। पूरे notification के अंदर लेट और डिलेड रिजल्ट के साथ अप्लाई करने वालों का कोई जिक्र नहीं था, तो इससे कन्फ्यूजन क्रिएट हो रही थी। तो मेरा ख्याल है कि UHS का notification रिमूव करने की बहुत बड़ी मुमकिन वजह हो सकती है कि अब वो अपने उस सारे ऑनलाइन फोरम को थोड़ा सा रिवाइज़ करेंगे, notification के अंदर अब ये चीज़ ऐड करेंगे कि ऐसे स्टूडेंट जिनके पास तो कंप्लीट रिजल्ट है, चलें वो तो अप्लाई कर लें, लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने स्पेशल एग्जाम्स में अपीयर होना है, जिन स्टूडेंट्स का रिजल्ट January February में आना है, तो तब वो अपने उस वक्त के रिजल्ट की बेसिस पर कैसे अप्लाई करेंगे, उस वक्त स्टूडेंट जो है वो अपना स्कोर कार्ड कैसे सबमिट करेंगे, तो इससे मुतालिक जो है वो अब पॉलिसी में अमेंडमेंट्स होंगी और उसके बाद ही नया notification जारी होगा। और ऐसे स्टूडेंट जिनका रिजल्ट डिलेड है और वो अपने उस लेट रिजल्ट की बेसिस पर अप्लाई करेंगे, तो इनसे मुतालिक NUMS वालों ने तो वर्किंग कंप्लीट कर ली हुई है और आज NUMS के official website के ऊपर ये अपडेट जारी कर दी गई है, जिसके मुताबिक ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिनके पास अभी करंटली रिजल्ट अवेलेबल नहीं है या वो अपना रिजल्ट सबमिट नहीं करवाना चाहते और बाद में अपने डिलेड रिजल्ट जो कि स्पेशल एग्जाम्स का रिजल्ट हो सकता है या A-Levels का रिजल्ट, वो अगर January या February में जब उसकी अनाउंसमेंट होती है तो तब उन्होंने सबमिशन करनी हो, तो उसका मुकम्मल प्रोसीजर एक्सप्लेन कर दिया गया है। ऐसे स्टूडेंट्स अभी अप्लाई करते हुए रिजल्ट अवेटेड के ऊपर क्लिक कर दें, जिससे होगा ये कि इनके पास चॉइस अवेलेबल होगी कि ये बाद में अपना रिजल्ट सबमिट करा सकेंगे। PMC की तरफ से कुछ रोज़ कबल ये notification जारी किया गया था, जिसमें ऐसे स्टूडेंट्स को प्रोविज़न ग्रांट करने से मुतालिक कहा गया था कि जिनका FSc और A-Level का रिज़ल्ट अवेलेबल नहीं है, ये रिज़ल्ट डिलेड है, तो इसी का हवाला यहाँ दिया गया है कि उस पॉलिसी के अकॉर्डिंग NUMS ने अपना एडमिशन प्रोसीजर रिवाइज़ किया है। तो ऐसे स्टूडेंट जिनके पास FSc और A-Level का रिज़ल्ट अवेलेबल नहीं है और लेट एग्जाम्स की वजह से इनका रिज़ल्ट बाद में आएगा, तो इन स्टूडेंट्स के पास 10 February 2022 तक का टाइम अवेलेबल है कि ये अपना रिजल्ट सबमिट करवा सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स को अप्लाई करते हुए एकेडमिक इन्फॉर्मेशन के सेक्शन में जब वो HSSC यानी इंटरमीडिएट FSc का रिजल्ट अपलोड करने लगेंगे तो वहाँ पर FSc या A-Level का रिजल्ट अवेटेड वाली ऑप्शन को मुंतखब करना होगा। और ऐसे स्टूडेंट जो FSc A-Level का रिजल्ट अवेटेड की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं तो उनके लिए A-Level या FSc का जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाली जो ऑप्शन है, ये फिर उनकी अपनी चॉइस होगी कि वो चाहे तो डॉक्यूमेंट अपलोड कर दें या चाहे तो ना करें। और जब ऐसे स्टूडेंट्स का रिजल्ट January February में अनाउंस कर दिया जाएगा तो उस वक्त ये स्टूडेंट्स अपने CNIC, B form, निकॉप या पासपोर्ट नंबर और पासवर्ड के थ्रू NUMS के official website पे लॉगिन करें और लॉगिन करने के बाद इनके पास ऑप्शन मौजूद होगी कि ये अपना न्यू रिजल्ट वहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स 10 February 2022 तक अपना FSc या A-Level का रिजल्ट अपलोड कर सकते हैं। आपको अपने रिजल्ट का डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड करना पड़ेगा और अपलोड करने के बाद आप सेव के बटन पर क्लिक कर दें, जिससे आपका रिजल्ट सेव हो जाएगा और उसके बाद जब आपकी मेरिट कैलकुलेशन होगी तो वो न्यू रिजल्ट की बेसिस पर होगी। इसके अलावा कैंडिडेट्स को FSc A-Level के क्यूमुलेटिव यानी टोटल मार्क्स भी ऐड करने होंगे और इंडिविजुअल साइंस के सब्जेक्ट वाइज यानी बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स या मैथमेटिक्स के मार्क्स भी मेंशन करने होंगे और उसके बाद इस ऑप्शन को भी सेव कर दें। जबकि फॉरेन क्वालिफिकेशन के हामिल कैंडिडेट्स को IBCC की तरफ से इक्वल सर्टिफिकेट भी तैयार करवाना होगा। यानी स्टूडेंट्स में ये काफ़ी बड़ी कन्फ्यूजन क्रिएट हुई हुई थी कि अभी चूँकि रजिस्ट्रेशन तो ओपन हो चुकी है NUMS की तरफ से भी और इससे पहले UHS का भी notification आ चुका था, तो ये क्लियर नहीं हो रहा था कि अभी हम अप्लाई कर दें या कि हम रिज़ल्ट का वेट करें और अभी अगर अप्लाई करेंगे तो क्या रिज़ल्ट अपलोड करना है और बाद में किस तरीके से होगा। तो मेरा ख्याल है कि अब NUMS की तरफ से जो ये notification सामने आ गया है तो इससे अब तमाम स्टूडेंट्स को हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी हो जानी चाहिए कि अभी अप्लाई करते हुए आपकी जो FSc के रिज़ल्ट का जो आपने डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और उसके अंदर जो रिज़ल्ट के आपने स्टैटिस्टिक्स अपलोड करने हैं कि कितने मार्क्स हैं और आपके साइंसेज़ के सब्जेक्ट्स में कितने मार्क्स हैं, तो ये अब ऑप्शनल हो गया हुआ है। आप चाहें तो इन्हें अपलोड कर दें या चाहे ना करें और साथ में आपने रिज़ल्ट अवेटेड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। और नेक्स्ट फिर होगा ये कि जब भी आपका रिज़ल्ट आता है, अगर तो अल्लाह करे कि दस फरवरी से पहले पहले ही आ जाए तो दस फरवरी तक का टाइम दिया गया है कि आपके पास रिज़ल्ट आ जाता है तो आप लॉगिन करें NUMS के official website के ऊपर और लॉगिन करने के बाद वहाँ पर अपना एकेडमिक रिकॉर्ड जो है वो अपडेट करें, अपने डॉक्यूमेंट को स्कैन करके अपलोड कर दें और इसके अलावा अपना रिजल्ट और साइंसेज़ के सब्जेक्ट्स का रिजल्ट जो है वो भी मेंशन कर दें। तो अगर NUMS वालों ने इस किस्म का मेथड अडॉप्ट किया है तो डेफिनेटली UHS की तरफ से भी इसी किस्म का ही मेथड अडॉप्ट किया जाएगा, वो भी इसी तरीक़ेकार को फॉलो करेंगे। और इसके अलावा अब ये बात चूँकि मैंडेटरी हो चुकी हुई है, PMC की तरफ से notification जारी हो जाने का मतलब ये है कि Pakistan के जितने भी सरकारी या प्राइवेट सेक्टर के medical and dental colleges हैं तो वहाँ पर स्टूडेंट्स के पास स्टूडेंट्स को ये चॉइस दी जाएगी कि वो चाहे तो अभी उनके पास जो रिज़ल्ट आया है उसकी बेसिस पर अप्लाई कर दें या चाहे तो वो अभी प्रोविजनल अप्लाई कर दें एंड लेटर ऑन वो अपने न्यू रिजल्ट की बेसिस पर जो नया रिजल्ट होगा उसकी बुनियाद पर उनका मेरिट बनेगा। बाकी तवक्को की जा सकती है कि UHS की तरफ से एक दो रोज़ में नया notification सामने आ जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी ये सारा एडमिशन प्रोसीजर काफ़ी डिलेड हो चुका है और इसमें मज़ीद भी डिले होना वो किसी तौर पर भी स्टूडेंट्स के फेवर में नहीं है। सो let's hope कि UHS की तरफ से जल्दी notification आ जाएगा और उसमें चंद एक अमेंडमेंट्स के बाद जो है स्टूडेंट्स ऑनलाइन अप्लाई करना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन इसके साथ ही साथ जो Azad Jammu & Kashmir के medical colleges हैं वहाँ पर चूँकि गवर्नमेंट सेक्टर के सिर्फ तीन medical colleges हैं जहाँ पर MBBS की सौ सौ सीटें ऑफ़र की जाती हैं। इसके अलावा Azad Jammu & Kashmir के स्टूडेंट्स के लिए Pakistan के तमाम प्रोविंसेस के जो गवर्नमेंट सेक्टर के medical and dental colleges हैं वहाँ पर MBBS और BDS की सौ सीटें रिजर्व होती हैं। तो इनसे इनके admission से रिलेटेड भी मुकम्मल notification जारी कर दिया गया है। एक डिटेल डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका हुआ है। अगर आप Azad Jammu & Kashmir की मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद मेडिकल कॉलेज की official website देखें तो वहाँ पर अप्लाई करने से मुतालिक मुकम्मल गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई हैं। तो Azad Government of the State of Jammu and Kashmir की तरफ से Joint Admission Committee MBBS and BDS के admissions का notification जारी कर दिया गया है और जिन कॉलेजेस के admissions किए जा रहे हैं उनमें Government Medical Colleges of Azad Jammu and Kashmir और आज़ाद कश्मीर के स्टूडेंट्स के लिए जो Pakistan के medical colleges में रिजर्व सीटें हैं उन पर अप्लाई किया जा सकता है। इसके बाद अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो वही आपका कि इंटरमीडिएट FSc pre medical या इक्वलेंट क्वालिफिकेशन में कम से कम 65 परसेंट मार्क्स यानी 1100 में से 715 नंबर होने लाजमी हैं। और फ्रेश एप्लीकेंट्स अपने टोटल मार्क्स और जो तीन साइंसेज़ के सब्जेक्ट्स हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के अप्लाई करते हुए मार्क्स मेंशन करें। और इसके अलावा दूसरी कंडीशन इसमें यह है कि national M D CAT two thousand twenty one वाला वो कम अज़ कम 65 परसेंट मार्क्स या 137 मार्क्स के साथ पास किया गया हो। इसके अलावा स्टूडेंट्स 2020 के एम डी कैट की बेसिस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। मेरिट कैलकुलेशन फार्मूला की बात की जाए तो मैट्रिक की 10 percent weightage, FSc, intermediate या इक्वलेंट क्वालिफिकेशन की 40 परसेंट, जबकि नेशनल एम डी कैट की 50 परसेंट वेटेज शामिल की जाएगी। एडमिशन के लिए अप्लाई करने का मुकम्मल प्रोसीजर ऑनलाइन है और आप यहाँ एडमिशन का लिंक देख सकते हैं M C admissions dot A J K dot G O V dot P K. इस वेबसाइट के पेज पर जाकर आपने लॉगिन करना है और अपनी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करनी है। अप्लाई करते हुए कैंडिडेट्स अपने कॉलेजेस की प्रेफरेंस को मुंतखब करें और इसके अलावा जितनी भी कैटेगरीज़ की सीट्स अवेलेबल हैं तो जो भी स्टूडेंट जिस कैटेगरी के अगेंस्ट एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहता है तो वो अप्लाई करते हुए मुतल्लिका कैटेगरी की सिलेक्शन करें। कैंडिडेट्स को प्रोसेसिंग फ़ी तीन हज़ार रुपये अलाइड बैंक लिमिटेड की किसी भी ब्रांच में डिपॉजिट करनी होगी। और अगर एडमिशन शेड्यूल की बात की जाए तो ऑनलाइन एप्लीकेशन दो नवंबर की सुबह नौ बजे से स्टार्ट हो चुकी है और अप्लाई करने की आखिरी तारीख सोलह नवंबर की शाम चार बजे तक है। हिफ्ज़ कुरान का टेस्ट 22 नवंबर को सुबह 10 बजे कंडक्ट किया जाएगा और टेस्ट का जो वेन्यू है वो Azad Jammu and Kashmir medical college Muzaffarabad में होगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स विद डिसेबिलिटीज़ के लिए मेडिकल बोर्ड 23 नवंबर की सुबह 10 बजे Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan hospital C M H Muzaffarabad में होगा। तमाम स्टूडेंट्स की district wise provisional merit list 30 दिसंबर को जारी की जाएगी। इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स को अपने रिकॉर्ड के अंदर किसी किस्म की मिस्टेक नज़र आती है तो वो उसमें करेक्शन के लिए एक से चार दिसंबर तक कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसके बाद तमाम कॉलेजेस की जो कॉलेज वाइज पहली सिलेक्शन लिस्ट है वो 10 दिसंबर को अपलोड कर दी जाएगी। पहली मेरिट लिस्ट में सिलेक्ट होने वाले स्टूडेंट्स के पास 17 दिसंबर तक का टाइम होगा कि वो फ़ीस सबमिट करवा दें, जिसके बाद सेकंड सिलेक्शन लिस्ट 22 दिसंबर को डिस्प्ले होगी और क्लासेस का आगाज़ 3 जनवरी से कर दिया जाएगा। इसके बाद ज़रूरत पड़ने पर तीसरी मेरिट लिस्ट 27 दिसंबर को और उसके बाद फर्दर मेरिट लिस्ट अपलोड होती रहेंगी। Azad Jammu & Kashmir के गवर्नमेंट सेक्टर के मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस में एडमिशन से रिलेटेड किसी भी फर्दर इन्फॉर्मेशन और गाइडलाइंस के लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू राब्ता करें।